Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with Understanding the Self, जो आपका प्रैक्टिकल है फर्स्ट सेमेस्टर B.Ed का, और इसके अंदर आपसे जो वाइवा लिया जाएगा उसमें क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाएँगे इसके बारे में आज हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इस प्रैक्टिकल के बारे में। जो भी डिस्कशन है आप ध्यान से सुनेंगे और एंड तक सुनेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएँगी कि किस तरीके से एग्जामिनर्स जो आते हैं प्रैक्टिकल लेने वो किस टाइप के क्वेश्चंस को पूछते हैं। तो सबसे पहली यूनिट में जो है हमारा, each student teacher will be asked to maintain a regular journal, मतलब इसके अंदर जो, अ, मेंटेन करना होता है वो रेगुलर जर्नल को मेंटेन करना होता है, in which she and he may write. तो इसके अंदर फर्स्ट है आपका, इसके अंदर आपको क्या करना होता है, short reflective account of significance life experiences. तो आपने लाइफ एक्सपीरियंसेस के बारे में आपने कोई फाइल बनाई होगी या आपसे कोई पीपीटी बनवाई गई होगी तो आपको उसके अंदर लाइफ एक्सपीरियंस जो भी है आपका उसको लिखवाया गया होगा, तो वो आपको पता होना चाहिए सारी चीज़ें जो भी आपने पीपीटी के अंदर या फाइल के अंदर लिखा हुआ है वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। सेकंड है observation of life situation the evoke question and responses. तो इसके बारे में अगर आपने कोई भी डिटेल कोई भी चीज़ें बनाई है पीपीटी या फाइल में कुछ भी बनाया है तो आप उसको, अ, रीड आउट करके जाएँगे, उससे रिलेटेड ही आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। थर्ड है question on education, questions on education learning and teaching that he और शी इज फेसिंग। तो इसके बारे में अगर आपसे कोई भी अलग-अलग कॉलेजेस में जैसा कि होता है कि अलग, अ, फर्स्ट यूनिट में से कोई भी प्रैक्टिकल करा दिया, तो इसमें जैसा कि अगर, अ, ज़्यादातर देखें तो जो लाइफ एक्सपीरियंसेस है उसके बारे में ज़्यादा प्रैक्टिकल कराया जाता है फर्स्ट यूनिट से, कोई भी एक टॉपिक चूज़ किया जाता है इसमें से, तो इसमें से ज़्यादातर लोगों को लाइफ एक्सपीरियंसेस के बारे में ही पीपीटी बनाने को मिलती है या फिर कोई भी फाइल। तो इसमें आपका फर्स्ट यूनिट में कवर हो गया। नेक्स्ट में राइटिंग टास्क है। राइटिंग टास्क के अंदर क्या है, राइटिंग एन एजुकेशनल बायोग्राफी। आपको अपनी एजुकेशनल बायोग्राफी इसमें लिखनी होती है। आपने पीपीटी या फिर फाइल्स में ये चीज़ें बनाई होंगी और इसके अंदर जो भी आपकी एजुकेशन से रिलेटेड स्टार्टिंग से और अब तक की जो भी बायोग्राफी है वो सारी आपने इसमें लिखी होगी। तो इसके हिसाब से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। जो भी आपने अपनी बायोग्राफी के अंदर लिखा हुआ है वो चीज़ें आप इसके अंदर बताएँगे। अगर उन्होंने, जैसा कि जो एग्जामिनर्स हैं उन्होंने आपसे कुछ पूछा तो आप इसके बारे में ही बताएँगे। उसके बाद है आपका writing a reflective statement of aspirations and expectations based on one's learning so far in the course after 4 month in the course. तो ये बेसिकली ये वाला जो क्वेश्चन है ये, ये नहीं कराया जाता। तो फर्स्ट क्वेश्चन है जो एजुकेशनल बायोग्राफी का, ये पता होना चाहिए आपको और इसमें से ही आपके क्वेश्चंस को पूछा, पूछा जाएगा। बाकी आपका इसके अंदर है थर्ड यूनिट, तो थर्ड यूनिट के अंदर क्या है, थर्ड यूनिट में से भी कोई भी आपको एक एक्सपीरियंस ऑफ लाइफ जो भी है तो इसमें से आपको कराया गया होगा, तो इसके बारे में भी आपको क्वेश्चंस मिल सकते हैं, पूछ, पूछे जा सकते हैं। तो इसमें से लाइफ एक्सपीरियंस के बारे में कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको आपको ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि आपका जो लाइफ का एक्सपीरियंस है वो क्या है। आगे आया आपका वर्कशॉप सेकंड, तो इसमें जो वर्कशॉप सेकंड है इसके अंदर आपको कोई एक कार्य कराया गया होगा, इसके अंदर कोई भी एक जो वर्कशॉप है वो कराई गई होगी इसके अंदर लर्निंग टू ऑब्जर्व, तो जो भी आपने वर्कशॉप इसके अंदर अटेंड की है उसके बारे में आप बताएंगे वहाँ पर और उसके जो एक्सपीरियंसेस हैं उसको आपको वहाँ पर बताना पड़ेगा। उसके बाद आप थर्ड वर्कशॉप में देखेंगे, थर्ड वर्कशॉप में इन सारी वर्कशॉप्स में से कोई भी एक वर्कशॉप करानी होती है। तो अगर आपने माइंडफुलनेस की वर्कशॉप करी है, ज़्यादातर कॉलेजेस में या तो लाइफ एक्सपीरियंस पे होता है या फिर माइंडफुलनेस इन द क्लासरूम, तो इसके अंदर से ज़्यादातर लोग क्या करवाते हैं, जो योगा की वर्कशॉप होती है योगा के बारे में ज़्यादातर चीज़ें इसमें पता होती हैं स्टूडेंट्स को अगर उन्होंने की होती है तो। तो आपको अगर योगा की वर्कशॉप कराई गई है तो आपको कुछ टाइप्स पता होने चाहिए योगा के, और योगा योगा किस लिए ज़रूरी है और योगा के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और किस आसन से कौन सी बीमारी दूर होती है या उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं या फिर क्या फ़ायदे नहीं हैं, अगर कोई नुकसान हो रहा है उस योगा को करने से तो क्यों नहीं करना चाहिए। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इसके अंदर। मोस्टली जो कॉलेजेस हैं वो वर्कशॉप में योगा का ही करवाते हैं, माइंडफुलनेस इन द क्लासरूम. तो ये हो गया आपका। और फोर्थ यूनिट के अंदर है वर्कशॉप फोर्थ में है अंडरस्टैंडिंग वर्किंग इन ग्रुप, तो अगर इसके अंदर आपको कोई भी वर्क कराया गया है तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए इस वर्कशॉप में। नेक्स्ट है आपकी फिफ्थ वर्कशॉप जिसके अंदर है व्यूइंग एंड एनालाइजिंग फिल्म। अगर आपको फिल्म के बारे में एनालाइज करने के लिए कोई भी वर्कशॉप कराई गई है तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका इसके अंदर six workshop celebration of an iconic cultural figures any three. तो इसमें अगर आपको कराया गया है जैसा कि आइकॉनिक कल्चरल है तो इसमें आपको कबीर के बारे में, टैगोर के बारे में या फिर बहुत सारे इसमें दे रखे हैं। तो आप जैसा कि मोस्टली मैंने देखा है कि जो कबीर के बारे में, मीराबाई के बारे में या टैगोर के बारे में होता है, तो इन इनमें से कोई भी आ, तीन को आप चूज़ कर लेते हैं और उनके बारे में ही आप आइकॉनिक डिस्कशन करते हैं, आइकॉनिक तरीके से एक तरीके से जो कल्चरल फिगर्स होते हैं इनको करते हैं। तो इसमें आ, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए अगर आपने इनके बारे में स्टडी की है इस वाली वर्कशॉप में तो। तो ये था हमारा प्रैक्टिकल। इसके अंदर इससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस आते हैं तो आप इसको ईजिली अटैम्प्ट कर सकते हैं अगर ये प्रैक्टिकल आपने अच्छे से एक्सपीरियंस करके किया है, और नहीं भी किया है एक्सपीरियंस से तो भी आपने जो चीज़ें इसके अंदर की हैं वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, चाहे वो पीपीटी में हो चाहे वो फाइल्स के अंदर हो। तो जो जो वर्कशॉप्स आपने अटेंड की हैं माइंडफुलनेस की या फिर आइकॉनिक फिगर्स की या फिर किसी भी चीज़ की, तो आपको इनके बारे में पता होना चाहिए।
सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की video. Thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें, and please press the bell icon for other notifications, क्योंकि इसी तरीके की वीडियोस मैं आपके लिए बनाती हूँ और आपको मेरे सब, मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना चाहिए और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इससे आपका ही बेनिफिट हो और आपको टाइम टू टाइम सारी वीडियोस मिलती रहे। Thank you so much.